नमस्कार दोस्तों, जो Samsung Galaxy F23 5G smartphone India में लॉन्च होने वाला है और उसका जो Launch Date है वह flipkart के एप्लीकेशन पर मेंशन कर दिया गया है। तो चलिए आज के शुरू इसी पर हम बात करते हैं और जानते हैं फुल स्पेसिफिकेशन और एक्सपेक्टेड प्राइसिंग के बारे में। तो आप वीडियो को LIKE करके चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरे एंड के तभी आपको समझ में आने वाला है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों samsung अपना एक 5G फ़ोन जो कि होगा Samsung Galaxy F23 5G smartphone को इंडिया में लॉन्च करने वाला है और flipkart के एप्लीकेशन पर इसका मेंशन कर दिया है। और दोस्तों ये जो स्मार्टफोन है इसके अंतर्गत स्पेसिफिकेशन काफ़ी अच्छा होने वाला है। जिस तरीके से Redmi या फिर Realme फ़ोन लाती है 5G फ़ोन, उसी तरीके का स्पेसिफिकेशन इस फ़ोन के साथ भी है और काफ़ी इंटरेस्टिंग लुक के साथ आता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे और जानेंगे फुल स्पेसिफिकेशन, Launch Date और एक्सपेक्टेड प्राइसिंग के बारे में। तो आप वीडियो को LIKE करके चैनल को जरूर SUBSCRIBE कीजिएगा। देखिए यहाँ पर जो Samsung Galaxy F23 5G smartphone है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। सबसे पहले आप यहाँ पर देख पा रहे इमेज, यहाँ पर जो कैमरा का बम्प है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और देखने से आपको लगेगा Realme का डिजाइन है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे इसका जो बैक लुक है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। हालांकि ये बना हुआ है पॉलीकार्बोनेट का, लेकिन जो बैक का डिजाइन है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आप यहाँ पर देख पा रहे देखने में काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। लेकिन फ्रंट में आपको देखने को मिल रहा है वाटर ड्रॉप नॉच, जो कि काफ़ी ओल्ड है और samsung इससे पहले भी कई सारे फ़ोन में इसी तरीके से लाई है। तो यहाँ पे भी है वाटर ड्रॉप नॉच, जो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग नहीं है, लेकिन बाकी इसका जो बैक का लुक है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अगर हम बात करें स्पेसिफिकेशन का, तो यहाँ पर जो Samsung Galaxy F23 5G smartphone है इसके अंदर देखने को मिलेगा आपको फुल HD plus display और यहाँ पर डिस्प्ले होने वाला है LCD। यहाँ पर आप देख पा रहोगे डिस्प्ले के बारे में उतना मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन यहाँ पर डिस्प्ले है LCD और इसके अंदर देखने को मिलेगा 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। तो रिफ्रेश रेट है तो आप यहाँ पर श्योर रहिए कि ये डिस्प्ले LCD होने वाला है, बिकॉज इसका जो प्राइसिंग है वो अंडर ट्वेंटी के है, इसे यहाँ पर डिस्प्ले LCD है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है और थोड़ा सा हो सकता है तो आपको यहाँ पर टच सैम्पल रेट भी देखने को मिलेगा। और यहाँ पर अगर हम बात करें प्रोसेसर का, बिकॉज ये 5G फ़ोन है तो इसके अंदर देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन का 750G। 750G थोड़ा सा पुराना है, लेकिन यह एक 5G प्रोसेसर है और काफ़ी कैपेबल है। हालांकि 2020 में इस पर कई सारे फ़ोन लॉन्च हुए थे, जैसे कि अगर हम बात करें तो Mi 10i हो गया, उसके बाद वन प्लस का नॉर्ड हो गया, ऐसे कई सारे फ़ोन इंडिया में लॉन्च हुए थे जो कि स्नैपड्रैगन 750G पर ही आए थे। तो प्रोसेसर काफ़ी कैपेबल है और इसी प्रोसेसर के साथ लॉन्च हो रहा है Samsung Galaxy F23 5G smartphone और इसके अंदर आपको जो है 5G के बैंड भी काफ़ी अच्छे खासे देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो डिस्प्ले है इसके ऊपर देखने को मिलेगा कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है। तो बस यहाँ पर डिस्प्ले और मेंशन किया गया है प्रोसेसर को। बाकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो कैमरा सेटअप है ये आपको देखने को मिल सकता है 48 मेगापिक्सल का ए आई ट्रिपल कैमरा और फ्रंट में होगा 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पाँच हज़ार एम एच का बैटरी और 18 वाट का चार्जर बॉक्स में दिया जाएगा। samsung का सारा चीज़ सही रहता है, लेकिन इसका जो चार्जिंग टेक्नोलॉजी है वो थोड़ा सा कमज़ोर है। अगर हम वर्तमान समय में बात करें तो वर्तमान समय में कंपनी 120 वाट चार्जर को देना शुरू कर दिया है, जबकि samsung अभी 15 वाट नहीं तो 18 वाट पे ही लगा हुआ है, इससे ज़्यादा ऊपर जा ही नहीं रहा है। अभी जो हाल ही में लॉन्च हुआ है Samsung Galaxy S सीरीज उसके अंतर्गत भी है 25 वाट का चार्जर और एक में है 45 वाट का चार्जर। तो चार्जिंग टेक्नोलॉजी के मामले में सैमसंग अभी भी बहुत पीछे है बाकी कंपनियों से। बाकी सैमसंग का फ़ोन काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है। अगर हम बात करें Launch Date का, तो यहाँ पर जो flipkart की एप्लीकेशन है इस पर मेंशन किया गया है कि जो Samsung Galaxy F23 5G smartphone है ये लॉन्च होने वाला है 8 मार्च को 12 नून में। अगर हम बात करें एक्सपेक्टेड प्राइसिंग का, तो यहाँ पर जो डिस्प्ले है वो फुल एच डी प्लस है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी के साथ आता है, काफी अच्छे खासे फाइव जी बैंड होने वाले हैं। तो इसका जो प्राइसिंग है वह अंडर ट्वेंटी के होगा, मतलब एक वेरिएंट होगा जिसका प्राइसिंग होने वाला है अंडर ट्वेंटी के। और स्पेसिफिकेशन भी काफी अच्छा है, जिस तरीके से अदर कंपनी देती है, रेडमी या फिर रियलमी देती है स्पेसिफिकेशन, उसी टाइप का स्पेसिफिकेशन इस फोन के साथ भी है। इसीलिए आपको जो है प्राइसिंग देखने को मिलेगा वही अठारह हज़ार या फिर उन्नीस हज़ार के आसपास में, और इस प्राइसिंग में इस टाइप का स्पेसिफिकेशन काफ़ी सही हो जाता है। तो बस आज के इस वीडियो में ही बताना था, उम्मीद करता हूँ वो बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा। इसके बावजूद भी आपको प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सको। धन्यवाद।